Hello everyone, welcome to School Diaries. So आज के वीडियो में करेंगे क्लास थ्री का Roots and Wings का नेक्स्ट लेसन, लेसन नंबर वन और एक पोएम हमने कर लिया है। आज करते हैं lesson number two, the story of the aeroplane. So ये है lesson number two, the story of the aeroplane. Aeroplane की स्टोरी कि इस दुनिया में एरोप्लेन कैसे आया। एरोप्लेन क्या है? हवाई जहाज, है ना। तो हवाई जहाज का शुरुआत कहाँ से हुआ, ठीक है, तो ये हम इस स्टोरी में आज पढ़ने वाले हैं कि एरोप्लेन बना कैसे। तो उसके पहले देखिए एक छोटी सी एक्टिविटी, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स दिए हैं और यहाँ पे उनके नाम भी दिए हैं, ठीक है। सो चलिए देखते हैं। तो देखिए नंबर वन, नंबर वन पे क्या है? काइट, है ना, ये हमें पता है ये काइट है। देन ये क्या है? ग्लाइडर, ठीक है, ये जो काइट की तरह दिखता है ये ग्लाइडर है। देन नंबर थ्री पे क्या है? देखिए हेलीकॉप्टर, है ना, तो यहाँ पे हेलीकॉप्टर लिखेंगे। एंड देन नंबर फोर पे ये क्या है? एरोप्लेन। और नंबर फाइव पे रॉकेट, ठीक है। तो ये आपको ऐसे यहाँ पे कंप्लीट करना है। तो अब चलिए अब रीड स्टोरी को रीड करते हैं और उसका मीनिंग समझते हैं। There was a time when people could never dream of flying in air like a bird. तो एक समय था जब, जब लोग सपने में भी नहीं सोच सकते थे कि हम जो है पक्षियों की तरह, बर्ड्स की तरह हम भी एक दिन आकाश में उड़ पाएंगे, ठीक है। बट टुडे, बट आज के समय में it is all a reality, ये जो है हकीकत बन चुका है। पहले जो है लोग सपने में भी नहीं सोचते थे कि हम कभी उड़ पाएंगे इस तरीके से, लेकिन आज देखिए ये हकीकत में बदल चुका है, मतलब ऐसा सच में हो रहा है। कैसे? क्योंकि हम जो है एरोप्लेन में उड़ते हैं, हेलीकॉप्टर में उड़ते हैं, है ना, लोग बैठकर सफ़र करते हैं, यात्रा करते हैं, है ना, प्लेन में वगैरह। तो अभी जो है हम भी बर्ड्स की तरह आकाश में उड़ सकते हैं। लेकिन इसकी खोज कब हुई थी, ये किसने ढूंढा था, ये प्लान और ये आइडिया किसके दिमाग में आया था कि हम भी इस तरीके से प्लेन में उड़ सकते हैं? तो इसी के बारे में ये लेसन है, ठीक है। You can fly to any part of the world in no time. आज के ज़माने में हम जो है वर्ल्ड में एक जगह से दूसरी जगह तक आराम से उड़ सकते हैं विथ नो टाइम, मतलब बिना किसी समय, बिना कोई वक्त लिए हम आराम से उड़ सकते हैं बहुत ही आसानी से, ठीक है। कैसे? एरोप्लेन की हेल्प से। The following story, as you will read, tells you how the Wright brothers invented the first aeroplane. तो इस स्टोरी में हमें पता चलेगा कि राइट ब्रदर्स ने, तो दो भाई थे, ठीक है, तो उनका नाम है राइट ब्रदर्स, और उन्होंने ही जो है एरोप्लेन की खोज की थी, मतलब उन्होंने ही हवाई जहाज का आविष्कार किया था, मतलब सबसे पहला एरोप्लेन उन्होंने ही बनाया था, ठीक है। तो उन्हीं की वजह से आज एरोप्लेन है और हम सब प्लेन में ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए रीड करते हैं। देखिए, Wilbur Wright and Orville Wright created history when they invented the first aeroplane. So ये दो भाई थे, ठीक है। देखिए विल्बर राइट और ऑरविल राइट, तो इन दोनों को राइट ब्रदर्स बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इन दो, ये दोनों भाई भाई थे, दोनों के लास्ट में राइट राइट आ रहा है ना, तो इनको राइट ब्रदर्स बोलते हैं। ये है उनका पूरा नाम, याद रखिए।
They designed their first aircraft that was a small glider. तो उन्होंने अपना सबसे पहला एयरक्राफ्ट बनाया था, डिज़ाइन किया था, उसका प्लानिंग किया था, जो कि एक स्मॉल ग्लाइडर था। ग्लाइडर अभी आपने देखा यहाँ पर है ना, आपने फर्स्ट पेज में पिक्चर भी देखी थी ग्लाइडर की, जो एक पतंग की तरह दिखता है, ठीक है। तो ग्लाइडर उन्होंने सबसे पहले बनाया था। इट वॉज फ्लोन, फ्लोन मतलब वो उड़ा, वो उड़ता था एज अ काइट, पतंग की तरह वह उड़ा करता था। They arched the tips of the glider wings slightly to control its balance and movement. तो उन्होंने फिर क्या किया, उस ग्लाइडर की विंग्स को, विंग्स मतलब जो तो दोनों तरफ उसके पंख होते हैं ना, उसकी विंग्स को इस तरीके से बनाया। आर्च्ड मतलब उस तरीके से उसको बनाया, उस तरीके से उसका डिज़ाइन किया कि वो जो है विंग्स को कंट्रोल कर सके, यानी उसके मूवमेंट को, उसके बैलेंस को कंट्रोल कर सके नीचे बैठे बैठे, ठीक है। उड़ा दे, जैसे हम पतंग उड़ाते हैं ना, तो उसी तरीके से हम जिस तरीके से हम अपने पतंग की डोर खींचते हैं उसी तरीके से पतंग भी उड़ते जाता है, है ना। तो वैसे ही उन्होंने कोशिश की थी कि ग्लाइडर की विंग को भी इस तरीके से बनाया जाए कि वो उसके ऊपर कंट्रोल कर सके। इस तरीके से उन्होंने उसकी शेप बनाई थी। To get a better idea the Wright brothers spent hours, और एक बेहतर आइडिया की तलाश में, उसके इंतज़ार में उन्होंने घंटों बिताए, ठीक है। ऑब्जर्विंग बर्ड्स इन फ्लाइट, और उन्होंने क्या देखा कि आकाश में बर्ड्स कैसे उड़ रहे हैं। देन ये ब्रदर्स जो है ध्यान देने लगे कि ये पक्षियाँ आकाश में कैसे उड़ती है, ठीक है। अगर हमें पता चल जाए कि ये बर्ड्स के बॉडी पार्ट्स कैसे हैं तो हम उसी तरीके से हम जो है एक एयरक्राफ्ट बना सकते हैं, है ना। तो इस तरीके से वो लोग सोचने लगे, उन्होंने ऑब्जर्व किया, मतलब उन्होंने ध्यान देना शुरू किया बर्ड्स को कि चिड़िया आकाश में कैसे उड़ रही है, अगर वो उड़ सकती है तो वैसा टेक्निक हम यूज़ करेंगे तो हम भी ऐसे कोई चीज़ को हवा में इस तरीके से उड़ा सकते हैं। दे नोटिस्ड, उन्होंने ध्यान दिया कि the birds, that birds soared up in the sky. Soared up मतलब बहुत ऊंची ऊंची उड़ान जो है बर्ड्स भर रहे हैं, मतलब वो ऊपर तक जाकर उड़ रहे हैं। And curved surface of their wings helped them to move up. और उनका जो मुड़ा हुआ सरफेस है, जो देखिए बर्ड का जो विंग्स है ना वो, अ, मुड़ा हुआ होता है, एकदम स्ट्रेट नहीं होता ना, वो एकदम कर्व्ड होता है उसके एंड पे। आपने देखा है ना बर्ड्स के विंग्स कैसे होते हैं, बर्ड्स के विंग्स एकदम ऐसे मुड़े मुड़े से होते हैं, है ना, कि ताकि वो आकाश में इजीली उड़ पाए, एकदम स्ट्रेट तो नहीं होते। तो उन्होंने ध्यान दिया कि उनके विंग्स जिस तरीके से हैं, कर्व हैं, तो उसी की हेल्प से जो है वो आकाश में इस तरीके से उड़ पा रहे हैं। बर्ड्स चेंज्ड द शेप, और फिर उन्होंने देखा कि बर्ड्स ने जो है शेप चेंज कर दी, मतलब अपना बॉडी जिस तरीके से वो उड़ रहे थे ऊपर जाकर उन्होंने अपना बॉडी का शेप जो है वो बदल भी रहे थे। And flapped their wings, flap करना मतलब जैसे पंखों को वो हिलाते हैं ना ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके, इस तरीके से फ्लैप कर रहे थे अपने विंग्स को टू टर्न, घूमने के लिए, मुड़ने के लिए, एंड कंट्रोल देयर स्पीड, और अपनी स्पीड को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो बर्ड्स जो है मोस्टली अपना विंग्स ही यूज़ करते हैं उड़ने के लिए। तो ये सब बातें जो है ध्यान दे रहे थे ये राइट ब्रदर्स, ये जो है ध्यान से देख रहे थे कि बर्ड्स क्या-क्या चीज़ें कर रही हैं और वो कैसे उड़ रहे हैं, तो इन्हीं पर उनका ध्यान था। The Wright brothers thought that they could use this method and change the shape of the wings of the glider to fly it successfully. Then Wright brothers ने सोचा कि हाँ, अब हम यही मेथड यूज़ करेंगे। तो उन्होंने बर्ड्स को ध्यान से देखा है ना कि वो लोग क्या-क्या कर रहे हैं, आकाश में जाकर किस तरीके से उड़ रहे हैं, अपने पंखों को कैसे हिला रहे हैं, स्पीड अपना कैसे कंट्रोल कर रहे हैं, कम ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब ध्यान दिया उन्होंने और उन्होंने सोचा कि अब हम, हम भी यही टेक्निक यूज़ करेंगे, यही मेथड यूज़ करेंगे अपने एयरक्राफ्ट में अपने ग्लाइडर को उड़ाने के लिए सक्सेसफुली, ठीक है, सफलतापूर्वक उसको उड़ाने के लिए हम भी अब यही मेथड यूज़ करेंगे। ओवर द नेक्स्ट 3 इयर्स, और आगे के 3 साल तक Wright brothers designed many gliders that were flown unmanned और विदाउट पायलट्स। आगे के 3 साल तक ना राइट ब्रदर्स जो है बहुत सारे ग्लाइडर्स बनाते चले गए और उसको उड़ाते चले गए। फ्लॉन मतलब उड़ाना, ठीक है, वो भी अनमैंड। अनमैंड मतलब उसमें मैन नहीं बैठ सकता, अनमैंड, ठीक है। तो याद रखिए जिसमें आदमी नहीं बैठ सकता हो, विदाउट पायलट्स, ठीक है। तो उन्होंने ऐसे ग्लाइडर बनाए जिसमें कोई बैठा ना हो। ग्लाइडर बनाते थे और उनको उड़ाते थे, लेकिन उसमें कोई बैठता नहीं था क्योंकि फिर तो वो भारी हो जाएगा, वो टेक्निक उन्हें अभी पता नहीं थी। तो वो सिंपली ग्लाइडर बनाते थे और विदाउट एनी पायलट, किसी भी पायलट के बिना उसको हवा में उड़ाकर उसे देखते थे, ठीक है। They realized that a good control of the flying aircraft was the most difficult problem. फिर उन्हें यह एहसास हुआ, उन्हें पता चला कि उड़ते हुए एयरक्राफ्ट को कंट्रोल में रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। तो उसमें किसी का होना भी ज़रूरी होगा, है ना, क्योंकि नीचे से कंट्रोल करना बहुत मुश्किल था। फिर क्या हुआ, but they were not afraid of failure, पर वो कभी हार नहीं मानते थे, वो कभी हारने से नहीं डरते थे। After a successful glider test they built and tested a big full sized glider at Kitty Hawk in North Carolina. और उसके बाद एक सक्सेसफुल ग्लाइडर टेस्ट के बाद उन्होंने फिर से एक ग्लाइडर बनाया और उसको टेस्ट किया। कैसा था वो? बिग, बहुत बड़ा था, फुल साइज्ड ग्लाइडर, बहुत ही बड़ा ग्लाइडर उन्होंने फिर से बनाया। कहाँ पर? वो जगह का नाम दिया गया है Kitty Hawk in North Carolina. Okay, so ये कहाँ पर है? ये यूएसए में है, ठीक है, अमेरिका में है ये जगह। तो वहाँ पर उन्होंने एक बहुत ही बड़ा ग्लाइडर टेस्ट किया, ठीक है, ग्लाइडर टेस्ट किया। The place was suitable because of its wind, Sandy soil, hills and the remote location. So वो जगह एकदम परफेक्ट था इस ग्लाइडर को उड़ाने के लिए। क्यों? क्योंकि वहाँ की हवा सही थी, उस ग्लाइडर को उड़ाने के लिए वहाँ की हवा सही थी। सैंडी सॉइल, वहाँ का जो रेती मिट्टी है, ठीक है, वो भी परफेक्ट था। हिल्स, छोटी छोटी चोटियाँ थी। Then remote location, remote मतलब बहुत ही दूर, मतलब जो शहर से अलग हो, शहर से अंदर हो, ऐसी जगह उन्होंने सेलेक्ट की अपना ग्लाइडर को उड़ाने के लिए, उसका टेस्ट लेने के लिए कि वो उड़ता कैसा है, ठीक है, ये सब उन्होंने किया था। In 1900 they were successful in flying a big 50 pound glider with 3 foot wingspan at Kitty Hawk again. के बाद उन्होंने एक ग्लाइडर बनाया बहुत बड़ा, जो कि 50 पाउंड का था, यानी उसका वेट बता रहे हैं, उसका वजन बता रहे हैं, ठीक है, कि 50 पाउंड उसका वजन था और वो जो है 17 फुट उसका विंग स्पैन, मतलब उस ग्लाइडर के जो दोनों तरफ के विंग्स होते हैं उसकी लेंथ बता रहे हैं कि 17 फुट उसकी लेंथ थी। तो इतना बड़ा ग्लाइडर उन्होंने बनाया और उन्होंने फिर उसको चलाया वहीं पर, कहाँ पर, किटी हॉक पे, ठीक है। और वो कैसे चलाया उन्होंने, बोथ अनमैंड, बिना पायलट के और पायलट के साथ भी, ठीक है। तो अब देखिए वो पायलट को बिठाकर चलने वाला ग्लाइडर भी उन्होंने बनाना शुरू किया, यानी अब उसमें पायलट जो चलाता है वो बैठ भी सकता है या फिर बिना पायलट के भी वो उड़ा सकते हैं। तो देखिए वो जो है कंटिन्यू कोशिश में लगे हुए थे कि किसी ना किसी तरह उन्हें ऐसा कुछ बनाना है जिससे लोग जो है उड़ सके बर्ड्स के तरह आकाश में, ठीक है, यही उनकी कोशिश थी all the time. Then in fact it was the first glider having a pilot, और वही था सबसे पहला ग्लाइडर जिसमें एक पायलट बैठ सकता था, यानी जिसको चलाने वाला, जिसमें चलाने वाला भी बैठकर उड़ सकता था। वही था फर्स्ट ग्लाइडर, ठीक है, कौन सा, जो यहाँ पर बताया गया है, ठीक है। They decided to build a bigger and better glider. फिर देखिए उन्होंने फैसला लिया कि अब हम जो है और भी बहुत बड़ा ग्लाइडर बनाएंगे और इससे भी बेटर, इससे भी ज़्यादा अच्छा ग्लाइडर अब हम बनाएंगे। तो वो जो, वो देखिए पूरा लगे हुए थे, कैसे कैसे करके वो एक अच्छा सा ग्लाइडर बना सकते हैं, ठीक है। Their thrill and excitement could not be expressed in words, और उनका जो थ्रिल एंड एक्साइटमेंट है, मतलब उनका जो जोश है, उनके अंदर का जो जुनून था किसी चीज़ को पाने का, वो अपने वर्ड्स में वो बयान नहीं कर सकते थे, ठीक है, अपने शब्दों में वो बता नहीं सकते थे कि वो कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं एक एयरक्राफ्ट के प्लानिंग में और एक, और एक अच्छा एयरक्राफ्ट बनाने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा उत्सुक थे, ठीक है। सो देखिए वो कभी हार नहीं मानना चाहते थे। Then in 1901 the Wright brothers flew the biggest glider ever flown. तो देखिए 1901 में, तो ये उस समय की बात है, ठीक है, तो ये ईयर बता रहे हैं वो लोग कि एक एक ईयर में क्या हुआ। तो राइट ब्रदर्स ने जो है सबसे बिगेस्ट ग्लाइडर बनाया, उस समय का वो सबसे बड़ा ग्लाइडर था जो राइट ब्रदर्स ने उड़ाया था।
It weighed, उसका जो है वज़न बता रहे हैं कि 100 पाउंड्स, ठीक है, तो ये उसका वज़न था 100 पाउंड्स। ये एक मेजरमेंट है पाउंड्स, ठीक है, जैसे हम किलोग्राम मेजर करते हैं, हम बोलते हैं ना मेरा वेट इतना केजी है, तो उसी तरीके से पाउंड भी जो है एक मेजरमेंट है। तो 100 पाउंड जो है उस ग्लाइडर का वेट था। बट मेनी प्रॉब्लम्स ऑकर्ड, यानी बहुत सारी मुसीबतें उनके सामने आई, बहुत सारे प्रॉब्लम्स उन्हें फेस करने पड़े। The, the wings could not lift it high enough, उनके जो विंग्स थे वो विंग्स ऊपर की तरफ नहीं उठा पा रहे थे, तो उनके विंग्स जो हैं बहुत ही ऊंचाई तक नहीं उड़ पा रहे थे। और क्या हो रहा था, एंड समटाइम्स, और कभी क्या हो रहा था कि the aeroplane spun out of control, वो उनके कंट्रोल में ही नहीं रुक रहा था, इधर उधर घूमता जाता था, अपना, अपना डायरेक्शन खुद बदल लेता था, ठीक है, तो वो जो है उसके ऊपर एक प्रॉपर कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। सो, ये सब सारी प्रॉब्लम्स बता रहे हैं कि उन्हें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हुई इस एयरक्राफ्ट को, इस ग्लाइडर को बनाने के लिए, ठीक है। Then क्या हुआ देखिए, दे वेर एक्सट्रीमली डिसअपॉइंटेड, वो जो है बहुत ज़्यादा निराश हो गए, बहुत ज़्यादा दुखी हो गए, ठीक है। But they soon overcame it, but बहुत जल्दी उन्होंने उस प्रॉब्लम को भी पार कर लिया, यानी उन्होंने एक अच्छा सा रास्ता ढूंढ लिया, ठीक है। The love for adventure helped them to move on, और उनका जो प्यार था उनकी खोज की तरफ, उन अपनी इन्वेंशन की तरफ उनका जो प्यार था, उन्होंने जो मन लगाया था वो काम आ गया और उन्हें जो है रास्ता मिल गया, उन्हें दिख गया उनके सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का, उनके सारे प्रॉब्लम्स भी उन्होंने सॉल्व कर लिए। लेटर, बाद में, they decided to build a new and improved glider with a tail. तो देखिए पहले टेल नहीं बनाई थी उन्होंने, जैसे एरोप्लेन की टेल होती है ना जो पीछे की तरफ पूंछ जैसी जाती है, तो वो उन्होंने फिर बनाया, ठीक है। तो उन्होंने दोबारा ग्लाइडर बनाया, बेटर ग्लाइडर, बहुत ही अच्छा ग्लाइडर बनाया, और उसके साथ साथ उन्होंने टेल भी बनाना शुरू किया, जैसे पक्षियों की भी टेल होती है, टू मेक it stable, ताकि वो स्टेबल रहे। स्टेबल मतलब इधर उधर हिले डुले नहीं, अपनी मर्जी से एक जगह पर रह पाए, स्टेडी रह पाए, बिना हिले डुले वो आराम से सीधे चल पाए, ठीक है, यानी वो ज़्यादा उसमें मूवमेंट ना हो, तो वो है stable. And a wing span, तो विंग्स की लेंथ बता रहे हैं फिर से, ऑफ 32 फीट। देखिए पहले वो 17 फीट की विंग्स बनाई थी उन्होंने, अभी जो उन्होंने और लंबी बना दी 32 फीट की विंग्स, ठीक है। In 1902 the Wright brothers flew the glider many times, और उसके बाद जो है राइट ब्रदर्स ने बहुत बार ग्लाइडर को उड़ाया। The movable tail of the glider helped to balance the craft. Movable मतलब ऐसा टेल उन्होंने ग्लाइडर में दिया जिसको वो हिला पाते थे, और उससे क्या किया, और उससे क्या हुआ, उन्हें हेल्प मिली अपने क्राफ्ट को बैलेंस करने में, यानी उसे राइट की तरफ और लेफ्ट की तरफ ले जाने में, ऊपर उड़ाने में, अपना एक बैलेंस बनाए रखने में उन्हें मदद मिली इस टेल की वजह से जो उन्होंने ग्लाइडर को दिया था, ठीक है। They were happy to be successful, वो बहुत खुश थे सक्सेस पाकर, अपने प्लान पर सक्सेसफुल हो गए थे तो वो बहुत खुश थे। नेक्स्ट, उसके बाद क्या किया उन्होंने, They decided to build a motor powered aircraft. अब देखिए उन्होंने मशीन भी रखना स्टार्ट किया, उसमें मोटर रखना, ठीक है। अभी तक जो है बिना मोटर के एयरक्राफ्ट बना रहे थे, अब उन्होंने मोटर पावर यूज कर कर एयरक्राफ्ट बनाना शुरू किया। किसी भी चीज़ को मोटर से चलाने से वो और तेज़ उड़ सकता है, है ना, अगर उसमें मशीन आ जाए, मशीन का काम अगर उसमें आ जाए, है ना, तो उन्होंने मोटर पावर एयरक्राफ्ट भी बनाना शुरू किया। They designed a motor and a new aircraft. तो उन्होंने एक मोटर बनाया अपने एयरक्राफ्ट के लिए, ठीक है, और एक बहुत ही बड़ा एयरक्राफ्ट न्यू उन्होंने बनाया। अब वो एयरक्राफ्ट कैसा था देखिए, द एयरक्राफ्ट वेट, उसका वजन था 700 पाउंड्स। देखिए तो कितना भारी होते जा रहा है और कितना बड़ा होते जा रहा है, है ना। छोटे से उन्होंने शुरू किया था, अब देखिए 700 पाउंड्स उसका वजन हो गया। एंड उसका क्या नाम दिया गया, and was called the flyer. तो ग्लाइडर की जगह अब इसमें उन्होंने इसको नाम दिया फ्लायर, ठीक है। ये बहुत ही बड़ा था और भारी भी था। The brothers build a downhill track to launch the flyer. और उन्होंने जो है एक डाउनहिल ट्रैक बनाया, यानी उसको उड़ाने के लिए। सो एयरक्राफ्ट कैसे उड़ता है, पहले वो ज़मीन पर ही चलता है तेज़ तेज़, है ना, फिर जाकर अचानक से फिर जाकर वो टेक ऑफ हो जाता है, मतलब वो ज़मीन से उड़ जाता है। उड़ाने से पहले जो वो चलाते हैं ना अपने एयरक्राफ्ट को, उसके लिए एक डाउनहिल ट्रैक उन्होंने बनाया, यानी ऊपर से नीचे की तरफ एक ट्रैक उन्होंने बनाया अपने फ्लायर को उड़ाने के लिए। This helped the aircraft to gain a good air speed to fly. इससे क्या हुआ कि अपने उनके एयरक्राफ्ट को एक मदद मिली, उसे और ज़ोर से उसकी स्पीड और ज़्यादा बढ़ गई, है ना। जैसे कि अब जब हम कोई चीज़ ऊपर से नीचे की तरफ फेंकेंगे तो उसकी स्पीड डबल हो जाएगी, है ना। तो उससे क्या हुआ, उस एयरक्राफ्ट की स्पीड और ज़्यादा बढ़ गई। इस तरीके से उन्होंने उसकी लॉन्च की, मतलब उनका फ्लायर को उड़ाने की कोशिश की। After two attempts to fly the machine, one of which was almost a small crash. उन्होंने दो बार मेहनत की, टू अटेम्प्ट्स टू फ्लाई मतलब दो बार उन्होंने ये कोशिश की उस मशीन को इस तरीके से उड़ाने के लिए। One of which was almost a small crash, उसमें स्मॉल क्रैश ही हो गया था मान लो, यानी, अ, यानी वो फेल हो गया था, वो उड़ नहीं पाया था, वो जाकर क्रैश हो गया था, मतलब टूट जाना। जब एयर, जब एरोप्लेन टूट जाता है या कहीं पर टकरा कर गिर जाता है तो उसको क्रैश होना बोलते हैं, ठीक है। तो दो कोशिशों में एक बार एक कोशिश उनकी की सक्सेसफुल नहीं रही, वो जाकर क्रैश हो गई थी, तो वो जो है उड़ नहीं पाया था प्रॉपरली, ठीक है। फिर क्या हुआ, बट सेकेंड टाइम वो सक्सेसफुल रही। देखिए, Orville Wright took the flyer for 12 seconds flight on 17 December 1903। सो ये डेट बता रहे हैं कि वो ऑरविल राइट ने उस फ्लाइट को किस दिन उड़ाया था, ठीक है। सो वो डेट यहाँ पे बताई गई है और वो फ्लाइट कितनी देर के लिए उड़ी, देखिए 12 second flight. It was the first successful powered flight in history. History में, हिस्ट्री मतलब पूरे पास्ट में वही था जो सबसे सक्सेसफुली उड़ पाया, ठीक है। Then in 1904 the flight lasted more than 5 minutes. So देखिए सबसे पहले जो उसने, उन्होंने जो फ्लायर उड़ाया था ना, वो देखिए वो कितने टाइम के लिए था, 12 सेकेंड, 12 सेकेंड फ्लाइट थी। पर उसके बाद उनका जो फ्लाइट उन्होंने देन उड़ाया ना, वो उड़ी और मोर देन 5 मिनट्स, यानी 5 मिनट से भी ज़्यादा टाइम तक वो फ्लाइट जो है हवा में रही। उनकी कोशिश कामयाब रही। The flyer was flown by Wilbur Wright, और वो फ्लायर जो है दूसरे भाई ने उड़ाया था, जिनका नाम था विल्बर राइट, ठीक है। सो ये दो भाई है ना, ऑरविल राइट और विल्बर राइट, तो इन्हीं दो भाइयों को राइट ब्रदर्स बोलते हैं और इन्होंने ही जो है एरोप्लेन की खोज की थी। सो, बहुत बार फेल होने के बाद ही हमें जो है कामयाबी मिलती है, ठीक है। एकदम से कोई भी कामयाब नहीं होता। सो, यही हमें यहाँ पर सीखने मिला है कि देखिए इन्होंने कितनी बार इनको जो है इनको कितनी सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी और उसके बाद भी वो पीछे नहीं हटे, उन्होंने खूब मेहनत की, वो आगे बढ़ते गए और ट्राई करते गए, ट्राई करते गए और लास्ट में वो सक्सेसफुल हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे उनकी पिक्चर दी गई है और इन्हीं को हम राइट ब्रदर्स बोलते हैं, ठीक है। इन्हीं की वजह से आज एरोप्लेन है और हम सब जो है एरोप्लेन में उड़ सकते हैं, हम हेलीकॉप्टर को उड़ता हुआ देखते हैं, है ना। सो यही है lesson the story of a aeroplane, ठीक है। और उसके बाद देखिए बैक एक्सरसाइजेस है, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स हैं और इसी के साथ हमारा वीडियो भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।